समाजवादी पार्टी के मुखिया और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Akhilesh Yadav ने चुनावी सरगर्मियाँ बढ़ा दी हैं। आपको बता दें कि Akhilesh Yadav ने बुधवार को ऐलान किया कि साल 2022 में यूपी में उनकी सरकार आते ही वो किसान आंदोलन के दौरान जान गंवाने वाले को परिवार वालों को उनके 25 लाख रुपए का मुआवजा देंगे। Akhilesh Yadav ने आज ट्वीट किया है और किसान का जीवन अनमोल होता है, उन्होंने ये कहा है। उन्होंने ये भी कहा कि क्योंकि वो अन्य के जीवन के लिए अन्न उगाता है और हम वचन देते हैं कि 2022 में समाजवादी पार्टी की सरकार आते ही किसान आंदोलन के शहीदों को 25 लाख की किसान शहादत सम्मान राशि दी जाएगी। आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी केंद्र के तीन कृषि कानूनों को वापस लिए जाने के लिए बाद से ही किसानों की अन्य मांगों का भी समर्थन कर रही है। और इससे पहले भी आपको बता दें कि किसान आंदोलन के दौरान एसपी लगातार किसानों का समर्थन करती रही है और अब पार्टी के मुखिया ने मुआवजे को लेकर बड़ा दावा कर दिया है। अडानी समूह के चेयरमैन गौतम अडानी रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन मुकेश अंबानी को पीछे छोड़ते हुए एशिया के सबसे अमीर व्यक्ति हो गए हैं। बुधवार को शेयर बाजार में अडानी समूह के स्टॉक्स में ही शानदार तेजी और रिलायंस इंडस्ट्रीज के शेयर में गिरावट के चलते ही गौतम अडानी एशिया के नंबर वन अमीर बन गए हैं। आपको बता दें कि अडानी के नंबर वन बनने के बाद उन्हें आ, काफी बधाइयां भी मिल रही हैं। और वहीं पर आपको ये भी बता दें कि रिलायंस इंडस्ट्रीज एक दशमलव चौवालीस फीसदी की गिरावट के साथ ही कई रुपए पर बंद हुआ था और जबकि अडानी समूह के लिस्टेड कंपनियों के शेयरों में शानदार उछाल देखा गया था। अडानी पोर्टर्स में चार दशमलव तिरपन फीसदी बढ़त के बाद साथ ही आपको बता दें कि सात सौ तिरसठ रुपए अडानी इंटरप्राइज और दो दशमलव आठ फीसदी की उछाल के साथ कई पर अडानी ट्रांसमिशन और जीरो दशमलव छत्तीस फीसदी की बढ़त के साथ ही एक हजार नौ सौ अड़तालीस पर बंद हुआ था। आपको बता दें कि शेयर बाजार में अडानी समूह की छह कंपनियां लिस्टेड हैं और जिसमें से इन कंपनियों के अलावा ही अडानी ग्रीन, अडानी और पावर और अडानी टोटल गैस शामिल है। पिछले एक साल में ही गौतम अडानी की संपत्ति में पचपन बिलियन डॉलर का इजाफा हुआ। वहीं मुकेश अंबानी की संपत्ति में केवल चौदह दशमलव तीन बिलियन डॉलर की ही बढ़ोतरी हुई। बीजेपी की सांसद साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना रनौत के आजादी वाले बयान का समर्थन कर दिया है। उन्होंने बुधवार को कहा कि अगर कोई साफ मुंह से ये कह रहा है तो इसमें गलती क्या है।
हमें पहले बोलने की आजादी नहीं थी। साध्वी प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने कहा कि हमें तो असली आजादी 2014 में मिली है। नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बनने के बाद अगर कोई साफ मुंह से ये कह रहा है तो वो गलती ही क्या है। हमें पहले बोलने की आजादी नहीं थी। उन्होंने कहा कि सच्चे अर्थों में आजादी किसे कहते हैं, ये प्रश्न चिन्ह है। और एक स्वतंत्रता मिलती है जब आदमी विकास करता है। स्वतंत्रता के बाद ही हमारे देश में कई चीजों में जूझ रहा था और जिसके बाद से ही हमारे देश की स्वतंत्रता जो है जिस प्रकार से होनी चाहिए थी वो नहीं हो पाई है। लेकिन 2014 में जब से मोदी आए हैं तब से लोगों को वाकई लगा कि भारत स्वतंत्र है। तो इसमें अगर कंगना ने सीधे से शब्दों में कह दिया तो लोगों को बुरा क्यों लग गया। और बीजेपी सांसद ने कहा कि कांग्रेस शासन में ही लोग सिर्फ भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार झेल रहे थे और अब वे आजादी से बोल पा रहे हैं तो लोगों को क्यों बुरा लगता है। उसके साथ ही उन्होंने कई और बातें भी कही हैं। और इसके साथ ही आपको बता दें कि राष्ट्रभक्त का कहता है तो बुरा लग जाता है, ऐसा भी वो कह रही हैं। आपको बता दें कि कंगना रनौत ने एक टीवी चैनल के कार्यक्रम में कहा था कि साल 2014 में जब नरेंद्र मोदी की अगुवाई में बीजेपी सरकार बनी तभी असल में भारत को आजादी मिली। साल उन्नीस में ही मिली आजादी को कंगना ने भीख बताया था और कंगना के इस बयान पर काफी विवाद भी हुआ था। बाद में कंगना ने सफाई भी दे दी थी, लेकिन उन्होंने कहा कि सारी बातें इस इंटरव्यू में साफ तौर पर कही गई थी कि आजादी के लिए पहली संगठित लड़ाई अठारह में ही लड़ी गई थी। साथ ही रानी लक्ष्मीबाई, सुभाष चंद्र बोस और वीर सावरकर जी के बलिदान की भी बात कही गई थी। इसके साथ ही अठारह में पता चला था कि लेकिन उन्नीस में कौन सी लड़ाई हुई थी इसके बारे में मुझे किसी प्रकार की कोई जानकारी नहीं है। अगर कोई मुझसे इस बारे में जानकारी देगा तो मैं पद्मश्री वापस कर दूंगी, ऐसा कंगना का कहना है। इसके साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि मैं माफी भी मांगूंगी। खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, आप जुड़े रहिए Aaryaa News के साथ।